Welcome back after the break. आप देख रहे हैं Aaj Pakistan. अच्छा जी, कराची की अगर बात की जाए तो बहुत सारी जगहों पे बोरिंग का पानी आता है या फिर टैंकर से भी जब आप पानी डलवाते हैं तो कभी कभार मीठा टैंकर भी आपके घर में खारा पानी लेकर आता है। खारे पानी से यकीनन उसको आप खाने पीने में तो इस्तेमाल नहीं कर पाते, लेकिन जब आप उसको मुँह हाथ धोने के लिए, बालों को धोने के लिए इस्तेमाल करते हैं तब भी उसके नुकसानात काफ़ी हैं। तो आज ज़रा इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर नाजिर हुसैन साहब, तिब्ब नबवी से हमें बताएंगे कि अगर आपके घर में खारा पानी आता है और आप फील कर रहे हैं कि आपकी स्किन पे, आपके हेयर पे इसका इसकी वजह से असर पड़ रहा है, तो हम क्या कर सकते हैं इस डैमेज को प्रिवेंट करने के लिए या करेक्ट करने के लिए। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर नाजिर, क्या हाल चाल है आपके?
वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह फ़ाइन।
बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे बताएं कि खारा पानी अनफॉर्चुनेटली कराची में और मुख्तलिफ़ मुल्की इलाकों में एक हकीकत है। अगर इसकी वजह से हम महसूस कर रहे हैं कि हमारे चेहरे की और हमारे ख़ास तौर पर हमारी स्किन अफेक्ट हो रही है, तो हमें क्या करना चाहिए?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। <clears throat> खारे पानी के नुकसानात भी हैं और एक दो फ़ायदे भी बहुत अच्छे हैं उसके।
जी। अच्छा,
नुकसानात ज़्यादा हैं, ख़ास तौर से डाइजेशन के लिए नुकसानात ज़्यादा हैं। तो इसमें चूँकि नमक की मिक़दार ज़्यादा होती है, ख़ास तौर से जो हलशुदा नमक नमकियात हैं, उनकी वजह से आपका डाइजेशन ही नहीं बल्कि मिज़ाज भी कुछ अजीब सा रहता है।
सही।
खारे पानी वालों का मिज़ाज ज़रा सा एग्रेसिव भी होता है ज़रा। तो इनके लिए एक तो वो फ़िल्टर करें पानी को। आजकल जैसे आरओ प्लांट का यही सिलसिला है कि वो खारे पानी को ही फ़िल्टर करके मीठा करके दे रहे हैं। तो मैक्सिमम कोशिश ये की जाए कि उसको घर पे भी फ़िल्टर कर सकते हैं। घर पे फ़िल्टर करने का तरीक़ा ये है कि जिस टेप से या नल से वो हासिल किया जा रहा है उसके मुंह पर दो तीन तहों वाला कोई मलमल का कपड़ा बांध दिया जाए।
सही।
तो वो चीज़ें जो पानी में हल हैं जैसे मिनरल्स या विटामिन्स, वो तो ज़ाहिर फ़िल्टर नहीं होते, लेकिन बहुत सी इम्प्योरिटीज़ होती हैं साथ में, और जिसको इंसान महसूस भी करता है, हाथ लगा के कुछ चिपचिपाहट सी लोग कहते हैं कि आ रही है, ये चीज़ें इस फ़िल्टर में रह जाती हैं।
हम्म सही।
और अक्सर ऐसा हुआ है कि अगर आपने एक जग भी भरा है तो वो कपड़ा अक्सर डार्क हो जाता है, तो इसका मतलब है कि फ़िल्टर हुआ है कुछ ना कुछ।
हम्म
अगर आप पानी पीने का हासिल कर रहे हैं तो जो बेहतरीन तरीक़ा है जिसको पूरी दुनिया में सदियों से इस्तेमाल किया जा रहा है <clears throat> सॉरी <clears throat> वो है ये जो हम मटके बनाते हैं। मटका ख़ुद भी पानी में से इम्प्योरिटीज़ को खींचकर अपनी तहों पर ले आता है।
वाओ, ओके।
तो मेरे ख़्याल में जो खारे पानी वाले इलाके हैं उनमें ये पहले तो फ़िल्टर कर लें कपड़े से, और फिर जब मटके में पानी डालने लगे तो उस पर भी दो तीन तहों का वो मलमल का कपड़ा बिछा कर और आहिस्ता करना, बहुत तेज़ ना डाला जाए, आहिस्ता आहिस्ता उसको डाला जाए, मटका भर जाए उसको कवर करके रखें, साफ़ जगह पर रखें उसको।
तो ये दो तीन बातें बड़ी अहम आपने यहाँ पे शेयर की हैं।
तो दूसरे दिन तक
नंबर वन कि खारे पानी को लोग अमूमन ये समझते हैं कि जी इसको अगर हम खाने पीने में इस्तेमाल नहीं कर रहे, सिर्फ दूसरे जो हमारे रोज़मर्रा के इस्तेमाल की you know reasons हैं, जैसे गाड़ी धोनी है, आपने कपड़े धोने हैं या फिर ख़ुद नहाने धोने के लिए इस पानी को इस्तेमाल करना है, तो अगर ये खारा भी हो तो फ़र्क नहीं पड़ता। आपके कहने के मुताबिक अगर इस तरह के इस्तेमाल में भी इस पानी को लाया जा रहा है तब भी फ़िल्टर करें, और फ़िल्टर करने से आप फ़र्क वाज़ेह तौर पर महसूस करेंगे।
जी हर सूरत जी
अगर आपके घर में खारा पानी आता है तो अपने बाथरूम के टैप्स पे भी आप इसी तरह का फ़िल्टर लगाइए।
यस बिल्कुल, बहुत अच्छी
सही। अच्छा, मुझे बताएं कि खारे पानी से बालों को धोना, कई लोग ये कहते हैं कि बालों का टेक्सचर बिल्कुल ख़राब हो गया है, कई लोग यहाँ तक कहते हैं कि जी मेरे बाल सफ़ेद हो गए हैं खारे पानी की वजह से, क्या ये मुमकिन है?
ऐसा होता है। उसकी उसकी वजह यह है कि हमारी स्किन का पीएच वो ज़्यादातर एसिडिक होता है, <clears throat> सिक्स फाइव टू सिक्स के दरमियान रहता है, और ये जो खारा पानी है इसका पीएच सेवन होता है।
जी। हम्म
सेवन एक न्यूट्रल पीएच है और बहुत ही अच्छा पीएच है। <clears throat> सॉरी, जो लोग नहाना चाहते हैं, शावर लेना चाहते हैं, वो डायरेक्ट शावर से तो ना नहाएं।
हम्म
वो ये करें कि बड़ी बाल्टी का अपने घरों में एहतमाम करें, उसमें पानी भरें, जैसे फ़िल्टर है, जब आपने कहा कि उसमें भी वो फ़िल्टर लगा लिया जाए। इसके बाद फिटकरी होती है, फिटकरी पानी को एकदम साफ़ कर देती है और तेज़ी से इम्प्योरिटीज़ जाके नीचे बैठती हैं उससे।
हम्म सही। सही।
ये एक एक मिनट के अंदर ये अमल हो जाता है।
हम्म
तो जब वो बाल्टी को भर लें खारे पानी से, तो उस पर वो फिटकरी ज़रा दो तीन बार उसको आ, लोग, आ, मैंने देखा पाकिस्तान में उसे घुमाते हैं तीन चार बार, या कुछ पाउडर उसका पानी में डाल देते हैं, उसको हिलाया जाता है तो पानी क्रिस्टल साफ़ हो जाता है बिल्कुल।
सही, बिल्कुल सही। मुझे ये बताइएगा कि छोटे बच्चों के लिए तो ख़ास तौर पे ये एहतमाम करना चाहिए क्योंकि बच्चों की जिल्द नाजुक होती है, क्या उनको खारे पानी से नहलाना, मुँह हाथ धुलाना, उनके बाल धोना ये सही है?
या मजबूरी में तो करना ही पड़ेगा, लेकिन ये सारी प्रैक्टिस करनी होगी घर पर।
सही।
ये सारा प्रैक्टिकल अगर घर पे करेंगे, मैक्सिमम उसको ऐसे ये उसका जो नमकियात हैं उसको कम करेंगे, इम्प्योरिटीज़ को कम करेंगे, जितना साफ़ कर सकते हैं तो इंशाल्लाह उनको फ़ायदा होगा।
हम्म
वरना सारा अफ्रीका ये ब्राइन वाटर इस्तेमाल करता है, सारा अफ्रीका।
सही सही सही।
इसका एक और फ़ायदा भी है, <clears throat> जो लोग खारे पानी में लाइफ गुजारते हैं उनके चेहरे पर रिंकल्स नहीं आते।
जी। वाह। <laughs> अच्छा जी, बहुत सारी ख़वातीन कहेंगी कि चलो जी मीठा पानी के बजाय खारे पानी से मुंह धोना चाहिए।
लिहाजा वो ख़वातीन जो इस बात पे परेशान रहती हैं कि खारा पानी है, बाल नहीं अच्छे हो रहे वगैरह, उनके लिए गुड न्यूज़ है कि वो अगर इंशाल्लाह नब्बे साल की भी हो गई तो नहीं लगेगा कि वो नाइन्टी की हैं।
हम्म ठीक है, सही। एक आखिरी सवाल आपसे करना चाहूँगी, मुझे ये बताइए कि अगर खारे पानी को हम बेहतर बनाने के लिए तो ये तमाम तदाबीर कर सकते हैं, लेकिन अगर वो एक हकीकत है, हम फिर भी एक इम्पैक्ट अपने बालों पे, स्किन पे महसूस कर रहे हैं, तो क्या ग़िज़ा से, खुराक से, अपनी न्यूट्रिशन से हम इस डैमेज को रिवर्स कर सकते हैं?
जी या बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। खारे पानी वाले गोश्त इस्तेमाल ना करें, कम से कम गोश्त हो, क्योंकि गोश्त एसिडिक है, और इसकी बजाय सब्जियां, जितनी ज़्यादा सब्जियां, आपने देखा है जंगलात में यही खारा पानी जब पौधों से और दरख्तों से गुजरता है तो वो आगे जाके साफ़ पानी बन जाता है।
अच्छा। हम्म सही।
तो आप सब्जियों का ज़्यादा इस्तेमाल करें जो Kharay Pani के इलाकों में रहते हैं। इसी तरह जो साबुन है वो पोटेशियम से बना होता है और शैम्पू उसमें पोटेशियम की मिकदार ज़्यादा होती है, वो ज़रा कुछ ना कुछ झाग खारे पानी से बना देता है, तो पोटेशियम के साबुन और शैम्पू वगैरह इस्तेमाल किए जाएँ।
हम्म। सही। सही, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर नाजिर हमारे साथ मौजूद थे।
जी।
अगर आप भी फेस करते हैं ये प्रॉब्लम तो आ, इन सारी टिप्स को आजमाइए। अगर एक आध दफ़ा आपको कभी ऐसे इलाके में जाना पड़ गया जहाँ Kharay Pani Ka Istemaal है तो शायद आपको मसला ना हो, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अगर आपकी ये रियलिटी है, रोज़ ही आपको इस पानी से गुजरना पड़ता है, तो दो तीन टिप्स हैं जी। खाने पीने के लिए यकीनन इस्तेमाल कीजिए आप you know अपना नॉर्मल पानी, यानी जो रेगुलर पानी है, फ्रेश वाटर है, और इसके अलावा आप इस्तेमाल कीजिए लास्ट वॉश के लिए जो फाइनल रिंस है आपका बालों का या चेहरे का, उसके लिए भी आप मीठे पानी का इस्तेमाल करें।